आज मुझे किसी ने बड़ी इंट्रस्टिंग एक चीज बेजी और वो चीज में चाहता हूं कि मैं आपको बताओं या पढ़के सुनाओं बड़ी मज़िदार चीज है और हरांगी की बात है यह चीज किसी ने नोट नहीं की लेकि किसी बहुत बड़े नाकद ने या महररन ने इसको नोट किया और इसको लिखा और वो मैं बताना चाहता हूं यह है हमारे नोट के बारे में यह हमारे रूपिय के बारे में नोट के बारे में हमारा जो करंसी का नोट है इस पर चार चो दुर्टी लइनों सत्रों में 6 गलतिय इंसाले निकानी हैं। उर्दू की 6 गलतिय और आप सोचे हैं यह बहुतर, यह जुछे गलतियां का नियुक्तिक। thousands of people have written me for the 157-75 आपिक करणा बनी हैं, अर आप सुना है इन गलतियों को ठीक करने जा है उर्दू के एन मताबिट और इस्टेट बैंक ने इसकी बड़ी नोटिफिकेशन लिया और उसको एज वी से के जैसे किसी उर्दू नवाज ने गलतियों को बताया है या नुमाया किया है और उनको ठीक करने जा रहा है कुछ गलतियां इस तरह से हैं पहली गलती जो काफ ये ये नहीं लिखा जाता उर्दू में उर्दू में लिखा जाता है बंक बे नोन काफ ये स्क्रीन पे भी आप देख रहे होंगे गलत है इसकी हिज्जे और सही हिज्जे पहली लगती दूसरी गलती रुपिया नहीं रुपै जब एक से जादा का जईफा हो तो ये का सूर अपनाया जाता है कि यानि एक रुपिया दो रुपै पचास रुपै एक हजार रुपै ये एक होगा तो रुपिया होगा अगर दो होंगे तो रुपिया होंगे दस होंगे तो रुपिया होंगे हजार होंगे तो रुपिया होंगे तो ये दूसरी गलती तीसरी गल तरह भाँ के जिसके पास मुतालबा में कि मुतालका नहीं और पांच्फी लाती करेगा नहीं करेगा अब आप स्कीम पे देख रहोंगे और लिखावा है काफ रे ये गाफ अलिफ एक साथ लिखावा है बलकि लिखा जाएगा काफ रे बड़ी ये करे और गाफ अलिफ गाफ करेगा और जनाब छटी खलती हुकुमत पाकिस्तान की जारी हुआ ये लिखावा है नोंने हुकुमत पाकिस्तान की जानेब से जारी हुआ नहीं ये खलत है बलकि हुकुमत पाकिस्तान की जारी हुआ हुकुमत पाकिस्तान की जारी नहीं हो सकता हुकुमत पाकिस्तान की जारी होगा तो पर होना चाहिए यह हैं जनाब यह उर्दु जबान की नजाकतें में उर्दु जबान की मिठास उर्दु जबान की अदाएगी बियानगी खुबसूर्थ है। मैंने सुचा इसको आज मैं भी डॉक्यमेंट करूँ और आप लोगों बताऊं कि चूटी चूटी चीजे कितनी मज़दार होती हैं और इंको और करेक्ट किया जाए और सभी से पढ़ा जाए उसका लुट्वी और कुछ होता है। इसको आप भी नोट कीजेगा क्यों भी आप रुपय का नोट निकाल लेजिए। रुपया आप तो नोट होता नहीं अब और नोट कीजेगा। राइंदा से इस चीज़ों का ख्याल रखिये। वह शद आपने तो कभी पढ़ा ही नहीं होगा कि उर्दू में लिखावा क्या है हमारे नोट की उपर। इस सारी इबारात उर्दू में लिखी ही है हमारे नोट की उपर। आप हमारा चैनल देखते रही है लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए वह बात है तेरी चैनल से नवीत फार्म की का आदा।